आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हमारा प्रश्न है, एक रेलगाड़ी 500 मीटर और 250 मीटर लंबे दो पुल को क्रमशः 100 सेकंड और 60 सेकंड में पार कर लेती है, तो रेलगाड़ी की लंबाई कितनी है? ठीक है, तो आइए इसे हल करते हैं। तो यहाँ पे हम रेलगाड़ी की लंबाई मान लेते हैं बराबर x, ठीक है। तो यहाँ पे जब यह 500 मीटर वाले प्लेटफॉर्म को या फिर पुल को पार करेगी तो इसे 100 सेकंड लग रहा है, ठीक है। तो यह यहाँ पे इसमें इसकी खुद की लंबाई भी सम्मिलित होगी, ठीक है। तो हमें पता है कि चाल बराबर होता है दूरी बटा में समय, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए इसमें दोनों चीज़ चेंज हो रहा है, यहाँ पे दूरी भी चेंज हो रही है लेकिन यहाँ पे समय भी चेंज हो रहा है, जबकि दोनों में यहाँ पे रेलगाड़ी की यहाँ पे चाल समान रहेगी, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं चाल पहला बराबर है चाल दूसरे के, ठीक है। तो यहाँ पे हो जाएगा दूरी बटा समय पहले प्लेटफॉर्म के लिए या फिर पहले पुल के लिए, और ये हो जाएगा दूरी बटा समय दूसरे पुल के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे इसकी दूरी हो जाएगी 500 प्लस एक्स रेलगाड़ी की भी इसमें सम्मिलित होगी, बटा में समय है यहाँ पे 100, ठीक है। और ये बराबर हो जाएगा 250 पुल की लंबाई प्लस रेलगाड़ी की लंबाई एक्स बटा यहाँ पे हो जाएगा समय साठ साठ सेकेंड, ठीक है। तो यहाँ से इसे हल करेंगे तो ये हो जाएगा 500 प्लस एक्स बटा में यहाँ पे 5 हो जाएगा और यहाँ पे आ जाएगा 250 प्लस एक्स बटा तीन, ठीक है। यहाँ पे दोनों में 20 से भाग दे दिया, ठीक है। तो यहाँ पे हो जाएगा डेढ़ हज़ार प्लस तीन एक्स बराबर यहाँ पे हो जाएगा बारह सौ पचास प्लस पाँच एक्स, ठीक है। तो यहाँ पे आ जाएगा पाँच एक्स माइनस तीन एक्स, तो यहाँ पे आ जाएगा दो एक्स बराबर डेढ़ हज़ार माइनस बारह सौ पचास, तो ये हो जाएगा ढाई सौ, ठीक है। तो यहाँ से आ जाएगा एक्स बराबर एक सौ पच्चीस मीटर, ठीक है। तो ये हो गया हमारा फाइनल आंसर। धन्यवाद।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।